Hello Friends, Welcome Back to my YouTube Channel Digital Rahul दोस्तो आज फिर चेक नई अप्लिकेशन का रिव्यू करने वाले हैं जो भी जश्ट लॉंच होई है उस अप्लिकेशन के बारे में सारी जानकारी लेने के लिए इस विडियो को पूरा देखेगा उसके बाद ही आप डिसाइड कर सकते हैं उसमें आपको जोईन करना चाहिए या नहीं दोस्तो बहुत सारी अप्लिकेशन लॉंच होती रहती है इसमें कुछ सौट टर्म के लिए होती है तो कुछ लॉंग टर्म के लिए होती है अगर लॉंग टर्म वाले अप्लिकेशन में अगर सुरू में आप जॉइन कर लेते हैं और धोरा सा इंवेस्टमेंट करके टीम बनाते हैं तो कापी अप अच्छा इंकम ले सकते हैं तो इस वीडियो को पुरा देखने के बाद आप डिसाइड कर पाईएगा इसमें आपको जॉइन करना है या नहीं अगर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन को ओल कर लिजेगा इससे फ्यूचर में अर्निंग अप्लिकेशन से रिलेटेड कोई भी इन्फोर्मेशन आती है कोई भी वीडियो आती है तो सबसे फ़ले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो चलिए स्क्रीन से र करके आपको सारी जनकारी देते हैं दोस्तो आज मैं इस अप्लिकेशन के बारे में बात करने वाला हूँ उसका नाम है crownvip.in ये एप्लिकेशन काफी लॉंग टाइम चलने वाला है इसकी सारी डिटेल आपको दिखाने वाला हूँ सबसे पहले इसका रिष्टेशन कब हुआ और इसका डाटा क्या है सब कुछ दिखाऊंगा उसके बाद आपको रिष्टेशन प्रोसेस, रिचार्ज प्रोसेस, विड्रॉप प्रोसेस, कैसे अर्निंग होगी और साथ में मेरे तरफ से आपको एक स्पेशल ओफर भी मिलेगा जो वीडियो के लास्ट में आपको बताया जाएगा तो आप वीडियो को पुरा लास्ट तक देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं ये इसका डोमेन हिस्टरी है crown.dice.in के नाम से इसका वेविसाइट है GoDaddy से लिया गया है रिच्टेशन हुआ 18 अप्रियल 2022 को स्पायर होगा 18 अप्रियल 2027 को मतलब ये 5 सालों का डोमेन लिया गया है तो ये एप्लिकेशन काफी लॉंग टाइम है तो इस एप्लिकेशन में अगर आप जो आइन करते हैं और टीम बनाते हैं तो आपको काफी अच्छा इंकम हो सकता है अब आपको बताएंगे क्राउन भी आईपी में रेस्टेशन कैसे किया आता है तो दोस्तों जो एप्लिकेशन आपने डाउनलोड किया है उसको ओपेन कर लेना है ओपेन करने के बाद आपको साइनिंग का ओप्शन मिलेगा उपर में और नीचे create new account आपका new account बनाना है तो create new account पे क्लिक करना है इंटर user id यहाँ पे आप अपना नाम डाल सकते हैं आपका जो नाम है उपर डाल दिजे नीचे mobile number आपका जो है यहाँ पे डाल देना है password create कर लेना है उसके बाद वही password नीचे confirm password में डाल देना है इंटर invitation code में जिन्होंने आपको code share किया है invite code उस code को यहाँ पे put कर देना है और नीचे create new account पे क्लिक कर देना है जैसे ही क्लिक करेंगे आपका account create हो जाएगा उसके बाद आप sign in वाले option में जाके user id जो आपने generate किया है और password जो आपने डाला है उसको यहाँ पे put करके आप sign in कर सकते हैं दोस्तों आप देख पा रहे होंगे मैंने अपना user id और password डाला ok किया तो मेरा id खुल गया इसी तरीके से आप new account create करके उसके बाद लोग इन कर सकते हैं दोस्तों आप deposit कैसे करना है वो बताएंगे उपर में आप देख रहे हैं deposit वाले option में click करना है click करेंगे तो आपको 500,000, 2000, 5000 सब का list आपको मिल जाएगा यहाँ से आपको जितना amount recharge करना है वहाँ आप लिक देना है और UPI वाले option में select करना है process पे click करना है click करने के बाद आपको UPI ID आएगा और यहाँ पे copy करने का option दे रखा है आपको यहाँ copy कर लेना है और उसके बाद आपको Paytm भी इसी भी application में जाना है और वहाँ से payment कर दिना है दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ Paytm में जाकर कैसे recharge करना है तो आप यहाँ से देख पा रहे होंगे to bank account to bank account में click करेंगे तो उपर में enter bank account और नीचे enter UPI ID दिया हूआ है यहाँ पे paste कर देना है और यहाँ process पे complete कर देना है payment complete होने के बाद UPI reference number यहाँ से आपको copy कर लेना है copy पर click करते हैं यह copy हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई दरा इंटर इफ्रेंस number यहाँ पे जाके इसको paste कर देना है paste करने के बाद I have paid वाले option में click कर देना है जैसे paid वाले option में click करेंगे थोड़ी देर के बाद आपका amount आपके wallet में आ जाएगा मैंने recharge किया था उसका history आपको दिखा देता हूँ profile वाले option में जाएंगे और यहाँ से deposit record में जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने 200 रुपे का recharge दो बार किया था उसके बाद मैंने money को withdraw भी किया था वो मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तो deposit के बगल में आप देख पा रहे होंगे withdraw का option दिया गया है यहाँ से आप amount को withdraw कर सकते हैं withdraw मैंने किया था उसका आपको history दिखा देता हूँ profile वाले option में जैसे ही click करते हैं यहाँ से आपको deposit record के नीचे withdraw record आएगा वहाँ पे click करेंगे तो success वाले option में जाके देखेंगे तो यहाँ से मैंने 530 रुपे का withdraw किया था जो success हो चुका है पाँच मिनट के अंदर मेरे account में आ गया text message भी आप देख सकते हैं इसको कैसे play करना है कैसे un करना है वो अब आपको बताएंगे दोस्तो आप loot खेलते हैं तो उसमें आपको win करने में ज्यादा time लगता है लेकिन इसमें मातरे 2 मिनट में आप win करेंगे और आपका winning price आपके wallet में आ जाएगा जो आप bank account में आसानी से ले सकते हैं बहुत ही कम time में आपके account में आ जाएगा दोस्तो आप देख वा रहे होंगे lucky dice इस पे आपको click करना है आपके सामने इस तरीके का interface आ जाएगा जिसमें आपको dice का picture दिया हुआ है और number दिया हुआ है इसमें आपको small और large का option select करना है जैसे माल लेते हैं आपके पास 3 dice है एक dice में 6 अंक आया दूसरे में 4 आया तीसरे में फिर 6 आया तो 6 और 6 12 हो गए 12, 4, 16 हो गए मतलब 3 का add करने का आपका 16 अंक आ रहा है मतलब आपका large है और 3 में अगर 2 आ रहे है 3 आ रहे है, 4 आ रहे है और अंक कम है तो वो small का लाएगा तो आपको लगता है ये 3 डाइस का अंक मिला के large नंबर आएगा तो आप large पे click करेंगे और 10 रुपया, 20 रुपया जितना चाहे आप click करके weight लगा देंगे तो मैं आपको live proof दिखा देता हूँ दोस्तों आप देख पा रहे होंगे मुझे लग रहा है कि 3 डाइस मिला के large नंबर आएगा तो मैं large का selection कर लेता हूँ large पे click करना है अंक जो दिया हुआ है उस पे कुछ नहीं करना है नीचे buy का option दे रहा है buy वाले option में click करना है और यहां से 10 रुपया, 20 रुपया जितने का bet लगाना चाहते हैं उतना amount को type करके enter पे click कर देना है और यहां पे confirm पे click कर देना है मेरा bet लग चुका है और मुझे 55 second wait करना है उसके बाद result आपके सामने होगा तो आप देखिए last में क्या होता है मेरा bin होता है या loss होता है यह आपको सामने में दिखाई देगा दोस्तों आप देख पा रहे होंगे मैंने large का selection किया था और large आया है यहां से जब balance को update करेंगे तो 199 हो गया दोस्तों ऐसे ही आपको bet लगाना है अगर आपको लगता है कि small आने वाला है तीनों dice मिला के 3 से 10 के बीच में अगर number आता है तो वो small होगा तीनों dice का count 11 से 18 के बीच आता है तो वो large मान जाता है तो आपको small और large का selection करना है और यहां पे buy पे click करना है और amount को fill करके submit कर देना है इसी तरीके से आप bet लगा के आसानी से 2 मिनट के अंदर में income कर सकते हैं आप team बनाते हैं और आपका जो भी referral recharge करता है उसे company आपको bonus देगी और साथ में मेरे link से जो आप join करते हैं तो मेरा जो offer है मैं आपको दूँगा दोस्तों मेरे तरफ से special offer है अगर आप मेरे refer link से join करते हैं और recharge करते हैं आपका verify पाया जाएगा तो आपको 500 रुपे का recharge में 50 रुपे मेरे तरफ से gift मिलेगा अगर आप 1000 का recharge करते हैं तो आपको 100 रुपे का gift मिलेगा अगर आप 2000 का recharge करते हैं तो 200 का gift मिलेगा 3000 का recharge पे 300 का 4000 के रिचारज पे 400 का और 5000 के रिचारज पे 500 का आपको gift मिलेगा इसी ratio में आपको gift मिलेगा ये मेरे तरफ से आपको reward मिलेगा और आप company से बात कर सकते हैं company आपको अलग extra reward देगी वो आपका अलग profit हुआ और अगर आप team अच्छा बना लेते हैं तो आप इसको आसानी से use कीजिए अपने लोगों को share कीजिए रेफर करके team बनाएए और काफी long time तक income लेते रहे उमीद है आपको वीडियो अच्छे लगी like कीजिए, comment कीजिए अगर कोई problem हो तो मुझे whatsapp कर सकते हैं whatsapp number आपको description में या screen पे मिल जाएगा तो आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद